नमस्कार, welcome to Vedap. Vedap के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता चल गया होगा, हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं मॉक टेस्ट। अब हमारे एग्जाम में लगभग पंद्रह से बीस दिन बचे हुए हैं, तो जो भी पंद्रह से बीस मॉक टेस्ट कर लें वो हमारे लिए बेनिफिशियल होगा एक्चुअल एग्जाम में। क्लास को शुरू करते हैं, इससे पहले एक बार चेक कर लेते हैं आवाज़ क्लियर है, फिर आगे बढ़ते हैं। और केवल मैंने मैथ का ही लिया है, ठीक है। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन के हम लोग सेट करेंगे, ठीक है। मेरी तरफ से आवाज़ सही है। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, इसको ट्राई करेंगे कि एक car covers a distance up to sixty four kilometre in certain time at a certain speed. If its speed is increase by eighteen kilometre per hour, it will take one and half hour less to cover the same distance. one twenty five percent of the its its original speed is. हमको दिया है कि दो सौ चौंसठ किलोमीटर दूरी को कवर करने में किसी सर्टेन स्पीड से एक सर्टेन टाइम लगता है, लेकिन अगर हम स्पीड को अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटे की बढ़ा दें तो उसके द्वारा जो लिया गया समय है वह क्या होता है, डेढ़ घंटे से कम हो जाता है। तो हमको बताना कि जो ओरिजिनल स्पीड होगा उसका वन ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा। तो कैसे करेंगे, डिस्टेंस बराबर क्या होता है ये हम जानते हैं, S one into S two upon में डिफरेंस ऑफ इनकी स्पीड का, और डिफरेंस क्या होता है, टाइम का होता है। डिस्टेंस कितना दे रखा है, दो सौ चौंसठ किलोमीटर। स्पीड कितना है, मान लो प्रारंभिक जो इसकी स्पीड है यस है, तो बाद वाली स्पीड कितना हो जाएगी, एक्स प्लस अट्ठारह किलोमीटर। और यूनिट ध्यान रखना किलोमीटर पर आवर है, और यहाँ पे आवर दिया हुआ है। और इन स्पीड का क्या अंतर है, अट्ठारह का, और टाइम का अंतर कितना हो रहा है, डेढ़ घंटे का, यानी तीन बटा दो। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, छः छः दूनी बारह, दो सौ चौंसठ गुणे में बारह। अब देखो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो पूरा आप सॉल्व करो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन करो, लेकिन एग्जाम में इतना समय नहीं होता है, तो ज़रा हम कुछ नंबर लेके सेटिस्फाई कराएंगे। जिससे अगर हम बारह रख देंगे तो यह बारह गुणे में कितना हो जाएगा, बारह अट्ठारह चालीस हो जाएगा, सॉरी तीस हो जाएगा, तो यह तो बनेगा नहीं। तो इसको हम इस तरह से फॉर्म में बनाने का प्रयास करेंगे। अगर मान लो दो के फॉर्म में ले लें तो यह कितना हो जाएगा, एक सौ बत्तीस गुणे में ये चौबीस हो जाएगा, चौबीस अट्ठारह करेंगे नहीं हो जाएगा। इसी प्रकार तीन ले लो तो तीन करेंगे तो तीन अट्ठ चौबीस, दो बचेगा तीन अट्ठ चौबीस, और ये छत्तीस, छत्तीस प्लस ये करेंगे तो और यहाँ पे अट्ठासी कभी नहीं आएगा। और चार को देख लो, चार छः चौबीस, ठीक है, चार छः चौबीस चौवालीस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। तो फोर्टी एट प्लस एटीन करेंगे तो ये डेफिनेटली हो जाएगा। इसको हम चार से इसको कर रहे हैं, इसको हम लिख सकते हैं कितना, चार छः चौबीस, चार छः चौबीस, चार यहाँ से निकाल के चार इसमें गुणा कर दिया। अब देखो अगर हम यस बराबर फोर्टी एट ले लेते हैं तो यह क्या हो जाएगा, फोर्टी एट, ठीक है, फोर्टी एट प्लस एटीन यह सिक्सटी फोर, सिक्सटी सिक्स होगा। अब देखो अगर हम फोर्टी एट प्लस एटीन जोड़ेंगे तो यह भी कितना हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स होगा, सही है। यह भी सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, तो यानी यह सेटिस्फाई कर रहा है। तो यस की वैल्यू यहाँ से कितना ले सकते हैं हम, फोर्टी एट। बाकी आप इसको चाहो तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते हो। आगे बढ़ा जाए, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। If increasing 54 by x percent equal to decreasing 90 by x percent, then x plus 15% of 300 is what percentage less than the x percentage of 50। तो सबसे पहले हमको x निकालना होगा, ट्राई करेंगे इसको। तो यहाँ पे प्रैक्टिस हो रही है तो मुझे ये मैं मान के चलता हूँ कि आपको मैक्सिमम चीज़ें पता होंगी। जैसे इसमें अब ये फार्मूला तो आपको बिल्कुल याद होना चाहिए कि अगर आपको दो सिचुएशन की बात की जा रही है कि अगर मान लो एस स्पीड से जाता है तो उसको एस स्पीड से एस वन जा रहा है तो उसको टी वन समय लगता है, एस टू स्पीड से जा रहा है तो उसको टी टू टाइम लग रहा है। तो अगर ओरिजिनल टाइम निकालना है या ओरिजिनल डिस्टेंस स्पीड निकालनी है तो उसके लिए फार्मूला होता है। डिस्टेंस तो हमारा दोनों सिचुएशन में सेम होता है, ठीक है। इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो देखो अगर if increasing 54 by x percent equals to, इसको अगर हम 54 को एक्स परसेंट इंक्रीज करते हैं या उसी के बराबर है जितना हम 90 को एक्स परसेंट से डिक्रीज कर देते हैं, सही है। ये बटा हंड्रेड को लिखने का कोई मतलब नहीं, कट जाएगा तो ये चौवन सौ हो जाएगा, ये नौ हज़ार हो जाएगा। इसको इधर लेके आइए तो कितना हो जाएगा, चौवन कर देंगे तो ये कितना थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, डबल जीरो। और ये नाइन्टी एक्स है और यहाँ पे चौवन है, इसको इधर लेते आएंगे, ये कितना हो जाएगा चार और नौ पाँच चौदह, एक सौ चौवालीस, सही है। ये हो जाएगा एक्स, ठीक है, बटा हमें हंड्रेड, हमने इसको काट दिया। इसको यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो जाएगा तो एक सौ चौवालीस है, इसको बारह से काट देते हैं तो बारह आ जाएगा, ये बारह से काट देंगे तो कितना, बारह तीन छत्तीस, फिर बारह से काटेंगे ये तीन सौ है तो बारह तीन बारह दूनी चौबीस, बचा छः, बारह पंजे साठ, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमको यहाँ से मिली पाँच, सही है। आगे देखते हैं, अब आगे दिया हुआ कि then x plus fifteen percent of three hundred is what percent less than the x percentage of five hundred, यह इसका तो तीन सौ का एक्स प्लस फिफ्टीन परसेंट कितना होगा, पच्चीस और प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा, फोर्टी, फोर्टी परसेंट मतलब टू बाई फाइव हो जाएगा, सही है। फोर्टी परसेंट है ना, यानी कितना हो जाएगा दो बटा में पाँच, पाँच से काट देंगे तो ये कितना हो जाएगा साठ, साठ दूनी एक सौ बीस हो जाएगा। और यहाँ पे देखें पाँच सौ का एक्स परसेंट यानी पच्चीस परसेंट यानी कितना हो जाएगा एक बटा में चार, निकालेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो कितना कम है इससे, यह पाँच कम है, किससे, इससे, तो पाँच बटा में एक सौ पच्चीस कितना हो गया एक बटा में पच्चीस, एक बटा पच्चीस का मतलब कितना हो गया फोर परसेंट। आगे बढ़ते हैं, अच्छा क्वेश्चन था दोनों, थोड़ा सा लेंदी था, कैलकुलेशन था, इसको ट्राई करेंगे। यहाँ पे बताना है A A square plus B square minus C square की वैल्यू क्या होगी। ये तो अभी हम लोग कर रही कर ही रहे हैं इसको अलजेब्रिक आइडेंटिटीज में, ठीक है। इसमें क्या होता है कि कोफिशिएंट को इक्वेट करना होता है, तो ज़रा इसको देखो ध्यान से, ठीक है, या डिवाइडेड बाई इतने से है, इसका क्यूब करोगे तो क्या मिलेगा, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ त्रिक चौबीस और रूट थ्री, इसी तरह नौ त्रिक सत्ताईस और दूनी अट्ठारह दूनी चौवन हो जाएगा, सही है। तो यानी यह कितना हो जाएगा, यह A plus A cube plus B cube upon में ए प्लस बी है, तो इसको सॉल्व करोगे तो यह क्या हो जाएगा, A plus B A plus B वाला कट जाएगा, तो अंदर क्या मिलेगा, यह मिल जाएगा टू रूट थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस में थ्री रूट टू वाई का होल स्क्वायर माइनस में ए इंटू बी होता है, इन दोनों का गुणा कर देंगे तीन दूनी छः रूट में सिक्स, और यह कितना हो जाएगा सिक्स वाई बराबर में, इसका थोड़ा सा और विस्तार कर लेंगे, दो दूनी चार, चार तीन बारह एक्स स्क्वायर, तीन तरीका नौ दूनी अट्ठारह Y square, six root six X Y. Coefficient compare कर लीजिए, ए की वैल्यू कितना हो जाएगी, ए बराबर बारह, बी बराबर कितना हो जाएगा अट्ठारह, और सी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस माइनस है तो प्लस हो जाएगा सिक्स रूट सिक्स। जो हमसे पूछ रहा है बस यहाँ से सॉल्व कर लेते हैं। A square plus B square minus C square बराबर कितना होगा, ए स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, बी स्क्वायर हो जाएगा तीन सौ चौबीस। जरा इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा चार चार आठ, तीन चार दो छः, तीन एक चार, और इसका स्क्वायर करें छत्तीस, छत्तीस में छः का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ सोलह, घटा दीजिए दो पाँच और दो, दो सौ बावन। कौन सा ऑप्शन होगा, तीसरा। आगे बढ़ते हैं। If and eight digit numbers इतना is divisible by forty four where x is equal to not equals to zero then value of three y plus two x बराबर कितना होगा। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अभी तक जितने भी अच्छे क्वेश्चन, सभी अच्छे क्वेश्चन हैं, यानी प्री लेवल से जो आपके एग्जाम होने उससे अच्छा ही क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी हम इतना अच्छा प्रिपेयर करके ही जाएंगे। हो सकता है कि इसी तरह से पेपर हमारा आ जाए, तो थोड़ा सा एक स्टेप अच्छी तैयारी करके ही जाएंगे। तो 44 से अगर यह डिविजुअल है होगा तो इसका मतलब क्या है, 44 हमारा कंपोजिट नंबर है, तो ये ग्यारह और चार दोनों नंबर से डिविजुअल होना चाहिए। तो पहले चार नंबर की बात कर लेते हैं। तो चार से डिविजुअल होने की, होने के लिए क्या चाहिए, लास्ट के दो डिजिट डिविजुअल हो। तो मुझे बताइए five two y six three two eight x है, तो एक्स की जगह पे हम क्या रख सकते हैं कि जो यह यह जो चार से डिविजुअल हो जाए, तो देखो जीरो तो नहीं रख सकते हैं, अगर अस्सी या अस्सी हो जाए तब भी यह नंबर चार से डिविजुअल होगा, चार पाँच चार बीस सौ में अस्सी हो जाएगा, लेकिन एक्स जीरो नहीं सकते। उसके बाद अगला नंबर क्या रख सकते हैं, एक्स की जगह पे चार रख देते हैं, चार से ये कट जाएगा, और या तो हम आठ रख सकते हैं, यह भी चार से कट जाएगा। उसके अलावा कोई नंबर आप रखो, छः रखो, पाँच रखो, नहीं कटेगा। तो दो नंबर मिल गया। अब ग्यारह और बाकी ग्यारह से भी कटना होता है, ग्यारह से क्या होता है, अल्टरनेट नंबर को देख लेते हैं, ठीक है, इस नंबर को जोड़ के देख लेते हैं, पाँच पाँच प्लस वाई, पाँच तीन आठ, आठ सोलह, सोलह प्लस वाई हो जाएगा। इधर देखो दो छः आठ, आठ दो दस, दस प्लस एक्स हो जाएगा, यह टेन प्लस एक्स। अब हमको पता है इन दोनों का डिफरेंस क्या होना चाहिए, या तो जीरो हो जाए, या तो ग्यारह का मल्टीपल हो जाए, या ग्यारह हो जाए, यानी ग्यारह से कट जाए। तो देख लेते हैं, अगर हम चार रख देते हैं यहाँ पे, तो यह कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा। तो y क्या हो सकता है, अगर x बराबर हम चार रख लें तो y के y की वैल्यू क्या होगी बताइए। ये अगर चौदह हो जाएगा तो ये वैल्यू या तो जीरो लानी है तो यहाँ पे जीरो रख देंगे y बराबर, तब भी चौदह नहीं होगा, तो इसको ग्यारह के फॉर्म में बनाना होगा, तो ग्यारह इसमें और जोड़ लो तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव बनाने के लिए y की वैल्यू क्या हो जाए, नाइन हो जाए। नाइन प्लस सिक्सटीन ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, माइनस फोर्टीन घटाएंगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह, ये नंबर क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो y बराबर हम नाइन ले सकते हैं। इसी तरह अगर हम x बराबर एट लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो y की वैल्यू हम क्या ले सकते हैं, या तो y की वैल्यू हम दो ले लें, ठीक है, y की वैल्यू दो ले लेंगे तब भी ये जीरो हो जाएगा, या इसमें ग्यारह जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। और ट्वेंटी नाइन बनाने के लिए यहाँ पे हमको तेरह जोड़ना पड़ेगा, जबकि y कैसा है, एक सिंगल डिजिट है ना, तो दो दो डिजिट तो ले नहीं सकते, तो ये इसलिए y की वैल्यू कितना हो जाएगी, दो हो जाएगी। तो देख लेते हैं ऑप्शन में कौन सा मैच कर रहा है। पहला देख लेते हैं रख के थ्री वाई, तो थ्री वाई की वैल्यू कितना हो जाएगी, अगर हम इसको ले लेते हैं नौ त्रिक सत्ताईस प्लस में टू एक्स चार दूनी आठ कितना हो जाएगा थर्टी फाइव। बस ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है। ज़रा दूसरा देख लेते हैं, ये कितना है, तीन दूनी छः और आठ दूनी सोलह, सोलह छः कितना हो जाएगा, सोलह और छः बत्तीस हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा। आगे बढ़ते हैं। If tan theta बराबर इतना दे रखा है तो sine theta plus cos theta की वैल्यू क्या होगी ये बताना है। ट्राई करिए इसको, बहुत ही देखो सिंपल है, सीधा टेन थीटा की वैल्यू रख लो, यह कितना पी प्लस वन है, ये हमको पी माइनस वन दे रखा है, तो ये कितना हो जाएगा रूट में इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर प्लस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो माइनस वाला टर्म कट जाएगा प्लस वाला जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा two times P square plus में वन, सही है। तो हमको बताना sine theta plus cos theta, तो sine theta plus cos theta बराबर क्या होता है, साइन थीटा बराबर अगर हम देखेंगे यह होता है आपका हाइपोटेनिस अपान, ठीक है, परपेंडिकुलर अपान में हाइपोटेनिस, और कॉस थीटा बराबर क्या होगा बेस बाई में हाइपोटेनिस, तो दोनों में हाइपोटेनिस हमारा बराबर आएगा। हाइपोटेनिस कितना है रूट में two P square plus one, सही है, और यहाँ पे कितना आ जाएगा पी प्लस वन, और यहाँ से कितना मिलेगा पी माइनस में वन। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यह हो जाएगा टू पी अपान में रूट में टू पी स्क्वायर प्लस में वन। इसको और सिंप्लीफाई कर लो, चाहो तो आप इस टू को रूट टू को काट दो तो ऊपर मिलेगा रूट टू पी अपान में नीचे कितना मिलेगा रूट में पी स्क्वायर प्लस वन। जरा ऑप्शन में देख लेते हैं कोई ऑप्शन में मैच कर रहा है आपको आपका। तो देखो अगर इसको हम इसको अंडर रूट में करें, इसको सभी को पूरा अंडर रूट में कर लें तो अंडर रूट में जाएगा तो ये कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा पी स्क्वायर। क्यों, क्योंकि जब इसको बाहर निकालोगे तो रूट आ जाएगा और ये पी आ जाएगा, और ये तो रूट में ही है तो इसको पी स्क्वायर प्लस वन रख देंगे। तो कौन सा ऑप्शन होगा फोर, ठीक है। तो हम लोग देखो थोड़े तेज़ी से कर रहे हैं, आप बता सकते हो कि अगर आपको दिक्कत हो रही है तो स्पीड को स्लो भी किया जा सकता है।
आगे देखते हैं, if x sine cube theta plus y cos cube theta बराबर sine theta into cos theta है और एक्स साइन थीटा बराबर वाई कॉस थीटा, तो sine theta not equals to zero, cos theta not equals to zero, then x square plus y square बराबर क्या होगा, ये आपको बताना है। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से हमको दे रखा है कि एक्स साइन थीटा बराबर में वाई कॉस थीटा, अगर मैं यहाँ से कर सकते हैं एक्स बाई वाई बराबर कितना हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा। तो ज़रा इसको ट्रायंगल बनाओ, right angle triangle, cot theta क्या हो जाएगा, बेस अपान में परपेंडिकुलर, तो ये कितना हो जाएगा रूट में एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, सही है। तो अब यहाँ पे ज़रा इसको पुट कर लेते हैं, एक्स साइन थीटा प्लस में वाई कॉस क्यूब थीटा बराबर में sine theta into cos theta. अब इसके बाद क्या किया जाए, अब इसके बाद अगर हम सीधे वैल्यू रख दें तो कितना मिलेगा हमको, देखो यहाँ से, यहाँ से साइन थीटा रखोगे तो कितना आ जाएगा x into y cube upon में वही सेम हो जाएगा x square plus y square cube का पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ से कितना हो जाएगा वाई कॉस थीटा रखेंगे तो कॉस थीटा एक्स अपान में इतना हो जाएगा तो एक्स क्यूब, और नीचे कितना मिलेगा रूट में x square plus y square का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। बराबर में यहाँ देखेंगे तो ये एक्स इंटू वाई हो जाएगा और x square plus y square इन दोनों का आपस में गुणा हो जाएगा तो रूट हट जाएगा। यहाँ से हमको ये मिला। इसको अगर हम और सिंप्लीफाई करें आगे तो यहाँ से देखो एक्स वाई कॉमन ले लें तो यहाँ से एक्स वाई कॉमन हो जाएगा तो y square plus x square हो जाएगा, और नीचे सॉल्व करोगे तो ये कितना हो जाएगा x square plus y square bracket में x square plus y square हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमको मिला एक्स वाई, ये कट जाएगा, चलो इसको इससे लिख देते हैं अपान में x square plus y square, इतना लिखने की जरूरत नहीं है, इसको आप डायरेक्ट कर सकते थे। तो देखो यह पूरा कट जाएगा इससे, यह इससे कट जाएगा, और इसको अगर हम चाहें तो इससे काट दें तो यहाँ पे कितना मिल जाएगा हमको, रूट में मिल जाएगा, सही है। तो इसको, इसको हमको मिलेगा यहाँ से कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा आपका y square plus x square root में बराबर में कितना वन, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो y square plus x square बराबर में कितना आ जाएगा वन। तो ये हमको चाहिए, कौन सा ऑप्शन होगा, तीसरा। आगे बढ़ते हैं। Two cir two circles of radius four centimetre nine centimetre touch respectively touch each other externally at a point at a common tangent touches them at the point P and Q respectively, then the area of square with one side of PQ। तो पहले हमको निकालना है कि यह कॉमन टेंजेंट क्या होगा। तो कॉमन टेंजेंट कैसे निकालते हैं, फार्मूला क्या होता है हम जानते हैं, ये ये डिस्टेंस d बराबर कितना हो जाएगा, इनके रेडियस के बीच की दूरी कितना फोर और नाइन है, तो ये कितना हो जाएगा चार और नौ तेरह का होल स्क्वायर माइनस में इनके रेडियस के बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा फाइव, फाइव का होल स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा बारह। या ऐसा कर लो, देखो ये बन जाएगा आपका कितना तेरह, ये परपेंडिकुलर होता है पाँच, तेरह और बारह का क्या हो जाएगा एक राइट एंगल ट्रिपलेट बनता है, तो यह हो जाएगा बारह। तो बारह अगर किसी स्क्वायर का साइड होगा तो उसका एरिया कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस। If cot A plus B बराबर x then the value of x, x की वैल्यू क्या होगी? तो काट ए प्लस बी का फार्मूला क्या होता है, काट ए प्लस बी का फार्मूला होगा आपका कितना, cot A plus cot B cot A into cot B plus one upon में cot A minus cot B. आगे बढ़ते हैं, ये तो बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला है, चलिए ट्राई करिए इसको। अच्छा अच्छा एक मिनट एक मिनट, यहाँ पे यहाँ पे ये माइनस होगा या प्लस होगा। कॉट ए प्लस बी में क्या होता है, देखो ये होता है cot A into cot B minus one upon में cot A plus cot B होता है। टेन वाला जैसा होता है ना उसका बस रिवर्स होता है। टेन ए प्लस बी में क्या होता है, tan A plus tan B upon में one minus tan A into tan B, तो बस उसका जस्ट रिवर्स हो जाता है। तो पहला होगा। आगे देखते हैं, इसको ट्राई करिए। तो देखियो देखो पता नहीं आप कैसे इस क्वेश्चन को ट्राई करते हो, मैं आपको तरीका बताता हूँ। सबसे आसान तरीका ये है कि देखो दो बज के पंद्रह मिनट में हमको बताना है कितना समय कितना एंगल होगा, ठीक है, आवर और मिनट वाली घड़ी के बीच में। हमको पता है यह बारह है, ये आपका समथिंग तीन होगा, तो एक मिनट वाली सुई यहाँ पे तीन पे होगी और एक दो, और आपकी घंटे वाली सुई दो से थोड़ा सा आगे निकल चुकी होगी, इसके बीच में हमको एंगल निकालना। तो हमेशा बारह के सापेक्ष आप निकाला करो। तो आपको पता है कि एक घंटे वाली सुई पूरे चौबीस घंटे में, ठीक है, ये पूरे चौबीस घंटे में कितना थ्री सिक्सटी राउंड लगाती है, थ्री सिक्सटी राउंड भाई पू, पू, पूरा बारह सॉरी बारह घंटे में क्या होता है, ये पूरा थ्री सिक्सटी राउंड लगाती है, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि एक घंटे में कितना राउंड लगाएगी, ये पूरे बारह घंटे में थ्री सिक्सटी राउंड लगाती है, तो एक घंटे में कितना राउंड होगा, एक घंटे में इसके द्वारा कितना एंगल बनेगा, बारह तीन छत्तीस, तीस डिग्री का। और एक घंटे वाली सुई एक घंटे में कितना मिनट घूम, एक घंटे में कितना मिनट होता है, साठ मिनट होता है, ठीक है। एक घंटे में कितना मिनट होता है, साठ मिनट होता है। तो हम कह सकते हैं कि एक घंटे वाली सुई एक मिनट में कितना एंगल बनाएगी, ये कितना हो जाता है, वन बाई हाफ डिग्री। तो बस देखो दो घंटा कितना है, पंद्रह मिनट है, तो घंटे वाली सुई दो घंटे में कितना मिनट कितना एंगल बनाएगी, दो टू इंटू थर्टी प्लस पंद्रह गुणे में मिनट, एक पंद्रह मिनट में कितना एंगल बनाएगी घंटे वाली सुई, हाफ। यह हो गया घंटे वाली सुई द्वारा एंगल बनाना, यानी बारह से वह कितनी दूरी पर होगी तो उसका जो एंगल आएगा वह सिक्सटी और यह यानी साढ़े सात आपका समझ लो यहाँ पे सड़सठ, साढ़े सड़सठ डिग्री यह एंगल होगा, ठीक है, यह साढ़े सड़सठ डिग्री होगा। इसी तरह से अगर हम मिनट वाली की बात करें तो मिनट वाली सुई देखो एक घंटे में पूरी थ्री सिक्सटी डिग्री घूम जाती है, ठीक है। यह क्या होता है पूरा एक घंटे में आपका, एक घंटे में यानी यह एक घंटे में, एक घंटे में कितना हो गया, साठ मिनट में यह पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री घूम जाती है। तो एक मिनट में कितना घूमेगी यह मिनट वाली सुई, एक मिनट में कितना घूमती है, आप कहोगे यह कितना हो जाएगा, सिक्स मिनट हो जाएगा। तो पंद्रह, अगर ये पंद्रह मिनट घूम, पंद्रह मिनट, तो मिनट वाली सुई पंद्रह मिनट में कितना घूमेगी, पंद्रह गुणे में छः, पंद्रह छक्का नब्बे, ठीक है। तो बस इसको इस अब यह यह दूरी कितनी हो जाएगी, यहाँ से अगर हम देखेंगे इसको, हम बोल सकते हैं यह पंद्रह छक्का नब्बे डिग्री है और यह कितना साढ़े सड़सठ है, तो इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस हो जाएगा, नब्बे माइनस में साढ़े सड़सठ डिग्री। इसको इसको सब्ट्रैक्ट कर लो, इसको अड़सठ ही बना लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। बाईस में से एक कम कर लेते हैं यानी साढ़े इक्कीस, साढ़े इक्कीस कौन सा होगा, ये कितना हो जाएगा, इसको सड़सठ यानी हमने बोला कि अड़सठ, अच्छा साढ़े बाईस हो जाएगा, ठीक ठीक। देखो सड़सठ है ना, इसको हम अड़सठ बना दिए, यहाँ पे प्लस आधा और ऐड कर रहे हैं, तो प्लस आधा ऐड कर देंगे तो बाईस से कितना हो जाएगा, साढ़े बाईस, कम नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे अच्छा तरीका यही होता है इस क्वेश्चन को करने का कि जब भी जैसे अगर मैं बोलूँ कि तीन बज के पंद्रह मिनट में घंटे और पंद्रह मिनट वाली सुई में कितना बीच अंतर होगा, तो सबसे पहले ये आपको समझना होता है कि एक घंटे वाली सुई एक घंटे में कितना मिनट का कितना डिग्री का एंगल बनाती है। तो तीन तीन घंटा है तो तीन घंटे में कितना घूमी होगी, तो तीन गुणे में तीस, अब प्लस घंटे वाली सुई एक मिनट में कितना घूमती है, आधा, तो पंद्रह मिनट में कितना घूमेगी, इसको थोड़ा सा सुविधा के लिए अपने बीस बना देते हैं, तो बीस को बीस कम कर देंगे आधा, सही है। यह हो गया घंटे वाली सुई का बारह के सापेक्ष बनाया गया एंगल। इसी तरह मिनट वाली सुई कितना घूमी होगी, तो मिनट वाली सुई बीस मिनट चल चुकी है, तो एक मिनट में वो कितना चलती है, छः मिनट, एक मिनट में कितना चलती है वो छः डिग्री, तो बीस मिनट में कितना डिग्री चलेगी, बीस छक्का एक सौ बीस। तो इन दोनों में जो बड़ा होता है उसमें से घटा लेते हैं, देख लेते हैं ये कितना हो जाएगा, तीस तीन नब्बे प्लस दस, और ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस, तो ये सौ और ये एक सौ बीस, तो कितना डिग्री का एंगल होगा, बीस डिग्री का एंगल होगा। तो डायरेक्ट हम इस तरह से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप कोई और अन्य तरीका जानते हैं तो अच्छी बात है, आप उससे ट्राई करिए, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे अच्छा तरीका ये होता है। अगर आपने रीजनिंग और कोई इससे भी शॉर्ट तरीका पढ़ रखा है तो आप उससे उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये तो बिल्कुल कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसको ट्राई करेंगे कि x बराबर इतना दे रखा, y बराबर इतना और z बराबर इतना दे रखा, तो then out of the following the true relation is, इसमें से क्या सही होगा।
तो देखो अगर एक्स का इसका स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, point zero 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 six four हो जाएगा। और यह देखो अगर यह कितना हो जाएगा, पॉइंट नाइन टू हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट जीरो नाइन टू हो जाएगा। आठ, इसमें अगर आठ जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, वन के आसपास बन जाएगा, ठीक, सॉरी यहाँ पे पॉइंट जीरो नाइन टू आठ जोड़ेंगे तो यह कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसका स्क्वायर करके जब इसमें से एक घटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव ही आएगा। तो हम बोल सकते हैं कि सबसे छोटा तो जेड ही होगा। और वाई के बारे में बात करते हैं तो वन अपान में ये कितना zero point zero zero eight है का होल स्क्वायर है, तो ये तो वैल्यू बहुत बहुत काफ़ी बड़ी आएगी। क्यों? क्योंकि देखो ये हो जाएगा चौंसठ बटा में पॉइंट जीरो जीरो फोर आ जाएगा, तो ऊपर भेज देंगे टेन के पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी होगी, वाई होगी, और सबसे छोटी वैल्यू कौन सी होगी, जेड। तो कौन सा ऑप्शन होगा, सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी होगी हमारी, इसमें वाई होगी। तो वाई से एक स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद सबसे बड़ी वैल्यू, हाँ सबसे बड़ी छोटी वैल्यू देखो जेड होगी, और सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी होगी, वाई होगी, ठीक है। जेड तो नेगेटिव ही आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, x power four plus one upon में x power four equals to twenty three है, तो हमको बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी। तो बहुत ही सिंपल है, सबसे पहले क्या करेंगे, x plus x minus one के आसपास चलते हैं, तो x square plus one by x square निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, x power four plus one by x power four plus में कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो जोड़ेंगे तेईस दो पच्चीस, तो पच्चीस में कितना हो जाएगा, रूट, यानी इसको निकालेंगे तो ये पाँच आ जाएगा। अच्छा माइनस वाला निकालना है तो इसको हम करेंगे एक्स माइनस वन बाई में एक्स का होल स्क्वायर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, x square plus one square यानी पाँच आ जाएगा, अब माइनस में टू आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, थ्री। कौन सा ऑप्शन होगा, फोर। आगे बढ़ते हैं, बताना इसकी वैल्यू कितनी होगी। ये तो चाहो आप ओरली कर लो, इसको y बराबर मान लो तो स्क्वायर कर लो तो ये सिक्स, अब प्लस में कितना हो जाएगा, फिर y मान लेते हैं, ठीक है। तो क्या वैल्यू ले लेंगे, यहाँ से ऑप्शन में देख लेते हैं, y बराबर तीन रख, तीन त्रिका नौ, छः तीन नौ। तो यहाँ से क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व मत करने लग जाना, y माइनस माइनस सिक्स बराबर जीरो, यहाँ से y की वैल्यू निकालना नहीं, सीधा हम ऑप्शन देखेंगे वहाँ से सेटिस्फाई सेटिस्फाई करा देंगे वैल्यू को। चलिए आगे देखते हैं, sec power four theta minus sec square theta is equals to किसके बराबर होगा। तो चाहो तो सीधा वैल्यू रख के पुट कर लो या सीधा, ये तो आइडेंटिटीज है। सेक स्क्वायर थीटा कॉमन ले लिए तो हमको मिला सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, माइनस में वन। तो इसको हम चाहें तो ब्रेक करें तो क्या हो जाएगा, ये ये सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square tan square theta हो जाएगा, ये कट जाएगा, और यहाँ से रख सकते हैं इसको one plus tan square theta, तो ये कितना हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा प्लस में टेन पावर फोर थीटा। कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, इसको ट्राई करेंगे।
तो आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है, बस रेशनलाइजेशन करना है। देखो तीन त्रिका नौ, नौ और ये पाँच घटाएंगे चार आ जाएगा, तो ये कितना मिल जाएगा three, three plus root five by four. और इसका रेशनलाइजेशन करो, three minus root five अपान में कितना हो जाएगा फोर, चार एलसीएम ले लो, बारह माइनस में थ्री माइनस में root five minus three plus में रूट फाइव अपान में कितना हो जाएगा फोर। यह आपका रूट फाइव रूट फाइव कट जाएगा, तीन तीन छः, छः बटा में चार, चार बटा छः बटा में चार मतलब तीन बटा दो। आगे बढ़ते हैं। An equilateral triangle inscribed in a circle of radius 10 centimeter has its vertices A, B, C lying on the circumference of the circle. What is the circumradius? What is the perimeter of ABC? तो ABC का पेरीमीटर कितना होगा? तो यह क्या हो जाएगा, एक सर्कल के अंदर है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तुमको पता है इक्विलेटरल के ट्रायंगल के अंदर जो ये सरकम सर्कल है, सरकम रेडियस क्या होता है, सरकम रेडियस होता है आपका ए अपान में रूट थ्री। इसके बारे में दे रखा है ये कितना टेन है, तो ए ए कितनी वैल्यू हो जाएगा, ए अपान में रूट थ्री, तो ए बराबर में कितना आ जाएगा टेन रूट थ्री। तो हमसे पेरीमीटर पूछा है तो इसका थ्री टाइम कर देंगे क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, कितना हो जाएगा थर्टी रूट थ्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका डी आई है, इसमें पांच क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते हैं इसको। The table show the number of babies born in five different hospitals of a city from year 2014 to 2018। Study the table carefully and answer the question. देखो 2014 से लेकर 2018 तक विभिन्न हॉस्पिटलों में पैदा हुए बच्चों की जनसंख्या के बारे में जानकारी हमको दी गई है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि if the total number of baby born in hospital B during all the given year is represented by the pie chart, then the central angle of sector representing the number of baby born in hospital B in 2015 will be. अगर बी में बी के पैदा हुए सभी बच्चों को अगर हम एक पाई चार्ट के में रिप्रेजेंट करें तो हमसे पूछा जा रहा है कि 2015 में पैदा हुए बच्चे का कितना सेंट्रल एंगल होगा। तो हमको पता है कि सबसे पहले हम कैसे निकालते हैं। देखो कभी भी पाई चार्ट बनाना हुआ तो सबसे पहले पाई चार्ट में पूरा एंगल कितना होगा 360 डिग्री का। सबसे पहले इनको जोड़ लो, तो 240 और ये 260 कितना हो जाएगा 500, 700, 700, 7 दो 900 और 9 दो 1100 और ये 25 यानी 1200 हो जाएगा टोटल। ये हो जाएगा 1200। तो बोल सकते हो कि 1200 बराबर कितना हो जाएगा 360 डिग्री के एंगल। और 2015 में कितना 240 है, तो 240 किसके बराबर होगा, इसको निकाल लो। तो ऐसा कर लेते हैं 360 अपान में कितना 1200, तो 240 कितने एंगल को रिप्रेजेंट करेगा, एक जीरो और इस जीरो काट देते हैं बारह दूनी चौबीस, यानी कितना हो जाएगा 72 डिग्री। कौन सा ऑप्शन होगा, तीसरा। तो बहुत ही आसान है ये। तो आगे बढ़ते हैं।
The total number of baby born in hospital C in 2014 plus 2018 taken together is what percentage of the total number of born baby in hospital E in 15, 16 और 17। ठीक है, क्वेश्चन समझ पाए कि सी में 2014 और 18 में पैदा हुए बच्चे का, का कितना परसेंट, यानी ई में 2015, 16, 17 में पैदा हुए बच्चों का कितना परसेंट है। तो पहले सी का निकाल लो, सौ चौदह और अट्ठारह, चौदह और अट्ठारह दो सौ पचास और अट्ठारह तीन सौ पच्चीस, यह कितना हो जाएगा पाँच सौ सत्तर। यह हो गया आपका पाँच सौ सत्तर अपान में ई में पंद्रह सोलह सत्रह, तो तीन सौ, चार सौ, सात सौ, सात सौ और चार ग्यारह सौ और ग्यारह सौ पच्चीस पचहत्तर सौ, तो यह हो जाएगा आपका बारह सौ। ज़रा इसका निकालने का प्रयास करते हैं तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा, ठीक है, यह एक जीरो इससे भी कट जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा पाँच सौ सत्तर बटा में बारह। ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा है, पाँच सौ सत्तर बटा में बारह, तो बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस नब्बे, बारह अट्ठे बारह अट्ठे छियानवे ज़्यादा हो जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, तो सैंतालीस दशमलव समथिंग आएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आसान है, बस थोड़ा सा कैलकुलेटिव है। What is the ratio of total number of baby born in hospital A in 2017 and in hospital D? A में कितना 2017 में और डी कितना 2014 में, टेकन टुगेदर, ठीक है, to total number of baby born in hospital C, C 2016 और ई में कितना 2018 में। तो देखो इस प्रकार से आप लिख लिया करो, क्योंकि बार बार पढ़ने से ज़्यादा समझ आएगा। अब हमको जैसे बोला कि 2017 और डी में 2014 का जो रेशियो होगा वह सी 2016 और ई 2018 से कितना होगा। तो पहले ए 2017 और डी 2014 निकालते हैं। ए 2017, ए 2017 कितना हो जाएगा 340 और, और कितना था यह 340 था, और प्लस में डी दो, दो हज़ार चौदह, डी दो हज़ार चौदह एक सौ अस्सी, यह हो जाएगा आपका एक सौ अस्सी अपान में सी दो सौ सोलह ई दो सौ अट्ठारह, सी दो सौ सोलह दो हज़ार सोलह, सी दो हज़ार सोलह तीन सौ तीस और ई दो हज़ार अट्ठारह चार सौ पचास, ये कितना हो जाएगा अस्सी सात सौ अस्सी। इसको जोड़ दीजिए, जीरो आठ चार बारह तीन एक चार एक पाँच, पाँच सौ बीस बटा में अठहत्तर, तेरह चौका बानवे बावन, तेरह छः अठहत्तर, दो बटा में तीन। कौन सा ऑप्शन होगा पहला।
आखिरी देख लेते हैं DI. The number of year in which the number of babies born in hospital C is more than the average of number of baby born in hospital A over the year. हमसे कह रहा है कि ए में जो पूरे साल, ए में जो पैदा हुए हैं ओवर द ईयर, यानी पूरे पाँचों साल के बच्चों का एवरेज जो है हॉस्पिटल सी में बच्चे पैदा हुए बच्चों के एवरेज, यानी हॉस्पिटल सी में पैदा हुए बच्चों से किस साल के एवरेज से ज़्यादा है। जैसे अगर यहाँ पे देखो, पहले एक एक करके समझ लेते हैं कि पहले ए में जो पूरे ओवर द ईयर इन पाँचों साल में जो पैदा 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 हुए बच्चे हैं उनका एवरेज कितना होगा, पहले इसको निकालो। तीन, सभी तीन तीन सौ है तो तीन पच्चीस पंद्रह, पंद्रह पंद्रह सौ ये हो जाएगा, और ये बीस पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस चालीस पंच पैंतालीस, और ये चालीस कितना हो जाएगा पचासी, और पंद्रह कितना हो जाएगा सौ, तो पंद्रह सौ ये कितना हो जाएगा सोलह सौ, और सोलह सौ बटा में पाँच एवरेज निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको करेंगे तो बीस, यानी तीन सौ बीस आ जाएगा। अब तीन सौ बीस, अब हमको यही पूछ रहा है कि सी में पैदा हुए बच्चों का किस ईयर में इस एवरेज से ज़्यादा है। तो आप देखो दो हज़ार चौदह में सी में पैदा हुए बच्चे कितने हैं, दो सौ पचास है, तो इस एवरेज से क्या ज़्यादा है, नहीं। दो सौ पचहत्तर ज़्यादा है, नहीं। तीन सौ तीस बिल्कुल ज़्यादा, तीन सौ पच्चीस ज़्यादा है, तो हमको ज़्यादा निकालना, तीन सौ बीस इक्वल है, तो कितने साल हैं केवल दो हज़ार सोलह और दो हज़ार सत्रह, तो केवल दो साल है, ठीक है। तो केवल कितने साल है, दो साल। यही पूछ रहा है ना कि उन वर्षों में की संख्या क्या है जिनमें सब, जिनमें अस्पताल सी में पैदा हुए बच्चों की संख्या दिए गए वर्षों में अस्पताल ए में पैदा हुए बच्चों की संख्या औसत संख्या से अधिक है। तो कौन कौन सा साल था, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार सत्रह। अच्छा क्वेश्चन है ये, इसको एक बार आप फिर से देख लेना। The population of a town is fifteen thousand. If the number of male increase by eight percent and the female by ten percent, आठ परसेंट से मेल का और दस परसेंट से फीमेल का, then population would be increase by सोलह हज़ार तीन सौ। Find the number of female in the town. तो पंद्रह हज़ार से सोलह हज़ार तीन सौ हो जा रहा है, इसका मतलब कितना हो जा रहा है, तेरह सौ बढ़ा जा रहा है, ठीक है, यही हुआ ना, तेरह सौ के आसपास बढ़ जा रहा है। तो पंद्रह सौ का तेरह सौ परसेंट कितना हो जाएगा, निकाल लो भाई पंद्रह हज़ार का, ये दोनों जीरो कट जाएगा, एक जीरो से इससे काट दो तो एक सौ तीस बटा में पंद्रह, पंद्रह से काट देते हैं इसको, पाँच से काट देते हैं तो कितना हो जाएगा छब्बीस, यह जाएगा तीन, छब्बीस बटा में तीन को तीन से गुणा कर दो तो ये कितना हो जाएगा चौबीस, तीस, और ये कितना हो जाएगा छब्बीस। सॉल्व कर लेते हैं एलिगेशन लगा के, ये चार हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा आपका दो हो जाएगा, यानी जस्ट हाफ हो जाएगा, ठीक है। यह क्या है आपका, ध्यान देना, यह आपका मेल है, ठीक है, और यह क्या है फीमेल है। तो अगर हमको पता है कि मेल की संख्या फीमेल से जस्ट डबल है तो कितना हो जाएगा, तो पाँच अगर यानी उनमें नगर में स्त्रियों की संख्या कितना हो जाएगी पाँच हज़ार, पाँच पाँच हज़ार फीमेल होंगी तो दस हज़ार क्या हो जाएंगे मेल हो जाएंगे, और यहाँ पे जस्ट डबल है भी, तो सीधा हम ऑप्शन से इसको कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं।
The ratio of ages of A and B six year ago was seven is to four. अच्छा, सात साल पहले दिया है कि इनके बीच में जो एज का रेशियो था वह कितना, छः सात रेशियो चार का है, ठीक है, यानी वर्तमान से अगर बात करें तो छः साल पहले की बात कर किया जा रहा है। और eight year hence the ratio ages of A and B will be eighteen twenty eight is to nine, यानी आठ साल बाद यह कितना हो जा रहा है, twenty eight is to nineteen का। What is the average of their present age, present age का एवरेज क्या होगा। तो देखो यह कितना लगभग गैप बन रहा है चौदह साल का, लेकिन यहाँ पे गैप इक्वल नहीं है, ये चार से पंद्रह और ये सात से अट्ठाईस यानी इक्कीस साल का है। तो इसको बराबर करने के लिए क्या करते हैं, इनका डिफरेंस कितना हो जाएगा तीन, और इसका डिफरेंस कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा नाइन। तो इनका आपस में गुणा कर लो तो यह हो जाएगा तिरसठ छत्तीस, और यह तीन को गुणा करेंगे तीन अट्ठाईस चौबीस, तीन दूनी छः दो आठ और उन्नीस यहाँ सत्तावन। अब देखेंगे ध्यान से तो यह गैप कितना बन रहा है, एक और दो, और यहाँ पे भी एक और दो इक्कीस का बन जा रहा है। तो इक्कीस किसको इस किस किस बराबर है, यह चौदह के बराबर है, ठीक है। इक्कीस किसके बराबर, चौदह के बराबर, तो एक किसके बराबर हो जाएगा, दो बटा में तीन के बराबर हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, दो बटा तीन करो तो तीन से कट देंगे इक्कीस, तो यह हो जाएगा बयालीस साल, और ये कितना हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, चौबीस साल हो जाएगा। तो छः साल बाद इनकी वर्तमान एज कितना हो जाएगी, अड़तालीस साल इसकी हो जाएगी, और यह छः साल बाद कितना हो जाएगा, तीस साल हो जाएगा। तो इनका एवरेज निकाल लो, अड़तालीस प्लस तीस का एवरेज निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, सीधा कर लो, यह हो जाएगा आपको कितना सेवेंटी एट, सेवेंटी एट का आधा करेंगे तो दो तीन छः और दो नौ अट्ठारह, उनतालीस साल। कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा। तो एवरेज को करने का सबसे अच्छा, एज को क्वेश्चन करने का सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप रेशियो से करिए, यहाँ पे एक्स वाई मत कम मांगना मानना, ठीक है, उससे बेवजह का लेंदी हो जाएगा आपका। आगे बढ़ते हैं, तब कुछ और क्वेश्चन बचे हुए हैं हम लोग ये कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, ट्वेंटी नंबर वन। अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो देखो सभी क्वेश्चन बिल्कुल आपको समय नहीं लगेंगे। आगे दिया हो कि A B C D is square, what is the ratio of area of the equilateral triangle describe on a one side of the square to the area of equilateral triangle describe on the diagonal of the same square. तो ठीक है, मान लो अगर ए ए उसकी साइड होगी तो उसका, उसका जो ए, उसके अगर साइड पे बनता है स्क्वायर, ठीक है, ए बी सी डी एक स्क्वायर है, what is the ratio of the area of the equilateral triangle describe on the one side of the triangle, तो कितना हो जाएगा root three by four A square होता है, ठीक है। अगर मान लो जैसे यहाँ पे एक स्क्वायर है, अगर इस पे बनता है तो ये ए हो जाएगा और इसके डायगोनल बनेगा तो ये कितना हो जाएगा, ए रूट टू हो जाएगा। तो इन दोनों का रेशियो कितना हो जाएगा, ये रूट थ्री बाई फोर तो दोनों में कॉमन होगा, तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा, इसका स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर इंटू टू हो जाएगा, तो ए स्क्वायर यहाँ से भी कट जाएगा, तो वन रेशियो में कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो यहाँ सब पूछ रहा है कि उसके साइड पर जो बनेगा और उसके, ठीक है, उसके डायगोनल पे जो बनेगा उसके बीच में क्या रेशियो होगा, तो उसका रेशियो कितना होगा वन इस टू टू का।
आगे बढ़ते हैं। A person sold an article at loss of twenty percent, had he sold it for one fifty more he would give have gain five percent, at what price should he sell the article so he gain fifteen percent. तो बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत ही रिपीटेटिव क्वेश्चन है कि किसी चीज़ को बस क्या है बीस परसेंट लॉस पे बेचता है, यानी अस्सी। अब बोल रहा है कि अगर एक सौ पचास रुपया अधिक में बेचता तो उसे पाँच परसेंट का लाभ होता है। पाँच परसेंट लाभ होने का मतलब क्या होता है, अब उसको एक सौ पाँच रुपये बेचता, तो ये लगभग कितने रुपये का, पच्चीस रुपये का, पच्चीस रुपये अधिक में बेचता। जबकि क्वेश्चन में कितना दे रहा है, पच्चीस की वैल्यू कितना दे रखा है, एक सौ पचास, तो एक की वैल्यू कितना हो जाएगी, छः। तो यानी एक्चुअल में वो वैल्यू का जो क्रय मूल्य था वह कितना था, छः सौ था, सी पी छः सौ था। तो उसको अगर पंद्रह परसेंट पे बेचना है फ़ायदे पे तो कितना हो जाएगा, छः सौ नब्बे रुपये में वो बेचे। ठीक है, कोई ऑप्शन है तीसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। In A B C side A B and A C are produce to D and E respectively, the bisector of external angles C B D और B C E meet at O, if B A C ये कितना दे रखा है बयालीस डिग्री, तो then the value of B O C, तो बी ओ सी कितना होता है, एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर क्या होता है, नाइन्टी माइनस में रूट ए बाई में टू होता है, तो नाइन्टी और ये एक बयालीस का आधा कर देंगे इक्कीस, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन। कौन सा ऑप्शन होगा, फोर। और अगर इंटरनल बाइसेक्टर होता क्या होता तो इसको हम प्लस कर देते, तो इक्कीस को हम ऐड कर देते तो कितना हो जाता है, एक सौ ग्यारह हो जाता। आगे देखते हैं, X power four plus one by X power four बराबर तीन सौ बाईस दिया, तो हमसे पूछा जा रहा है इतना कितना होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, हमको यहाँ से लेके हमको कहाँ जाना पड़ेगा, X minus one by X के पास, क्योंकि हम फोर और थ्री में कोई हमको डायरेक्ट रिलेशन नहीं मिलेगा। तो निकाल लेते हैं, X square plus one by X square बराबर करेंगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ बाईस, अब प्लस में दो जोड़ देंगे तो तीन सौ चौबीस हो जाएगा, तो इस ये रूट में ही होगा तो ये कितना आ जाएगा अट्ठारह आ जाएगा। अब X minus one by X निकाल लेते हैं, ये कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका अट्ठारह, अब माइनस है ना तो माइनस टू कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा सोलह, तो ये कितना आ जाएगा बाहर चार आ जाएगा। अब इसका स्क्वायर कर दो कितना हो जाएगा चौंसठ, और माइनस है तो इधर आ जाएगा प्लस हो जाएगा चार तीन बारह, तो चौंसठ और बारह कितना हो जाएगा सेवेंटी सिक्स। कौन सा ऑप्शन, पहला। ठीक है, तो बस टोटल आपके कंप्लीट हो गए पच्चीस क्वेश्चन। जैसा भी आपको लगा हो बताइएगा कि थोड़ी स्पीड ज़्यादा तेज़ थी या स्पीड कम है या मुझे समझाने और समझाना चाहिए आपको, तो उस हिसाब से हम अगले क्लास में इसको और प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।